गोरा शिशु, गोरा और सुंदर शिशु हर गर्भवती चाहती है, हर माँ चाहती है कि उसका बच्चा गोरा पैदा हो और इसीलिए अलग-अलग उपाय वो करना शुरू कर देती है, काफ़ी उपाय खोजना वो शुरू कर देती है। वो देखती है, वो सुनती है, वो समझना शुरू कर देती है कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं, क्या मैं खाऊं जिसके सेवन से मेरा आने वाला शिशु सुंदर होगा और गोरा दिखेगा। और शायद इसी उत्सुकता की वजह से, इसी कारण की वजह से आप ये वीडियो भी देख रहे हैं और इसीलिए ये वीडियो बहुत खास है, क्योंकि कुछ ऐसे सीक्रेट मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आपका शिशु गोरा हो सकता है, क्या हमने गोरा शिशु पैदा करने के लिए करना चाहिए और ऐसी कौन सी बात है, ऐसी कौन सी चीज़ है जो शिशु को गोरा बनाने से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इन्हीं सभी बातों को इस वीडियो में मैं काफ़ी विस्तार से आपको बताने वाला हूं और आखिरी में कुछ खास टिप्स भी आपको देने वाला हूं और इसीलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और समझिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका संजीवन गर्भ संस्कार के इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आप प्रेग्नेंट है और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपके प्रेगनेंसी का हमसफ़र, आपके प्रेगनेंसी का साथी ये चैनल है। आपके दिल में जो भी सवाल आए सभी सवालों के जवाब हमने कोशिश की है वीडियोस के द्वारा देने की और इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि गोरा बच्चा कैसे पैदा होता है, कौन-कौन से कारण होते हैं, क्या खाने से गोरा बच्चा पैदा होता है, शिशु का रंग सांवला या गोरा होने के लिए आपने क्या करना चाहिए, खान-पान में क्या बदलाव करने चाहिए और वो कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें आप गर्भावस्था में अगर खाती है तो उसका असर आपके शिशु के ऊपर होगा, उसके त्वचा के ऊपर होगा और उसके त्वचा के रंग के ऊपर होगा। और इतना ही नहीं, वीडियो के अंत में आप जानेंगे कुछ खास सच्चाइयाँ, कुछ खास ट्रुथ। तो शुरुआत में ही सबसे ज़रूरी और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो आपने ध्यान से सुननी चाहिए, गर्भस्थ शिशु को गोरा बनाने के लिए किसी भी तरह की चीज़ को खाने की जगह अपने शिशु को पूर्ण पोषण मिले, पूर्ण पोषक आहार मिले, इस बात के ऊपर आपने पूरी तरह से ध्यान देना चाहिए। पूर्णतः पोषक आहार उसे मिलना बहुत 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 इंपॉर्टेंट होता है गर्भावस्था के दौरान। सो आप क्या खाते हैं इससे पहले, इससे ज़रूरी सवाल क्या है, आपके शिशु को पोषक आहार मिल रहा है या नहीं। और अगर पोषक आहार नहीं मिल रहा है तो उसके ऊपर सबसे पहले आपने ध्यान देना चाहिए ताकि आपका आने वाला शिशु तंदुरुस्त हो और गोरा भी बने। दूसरी बहुत ही महत्वपूर्ण बात, गोरे शिशु की जगह गुणवान शिशु अगर बने तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। जी हाँ, आपका शिशु गोरा कैसे बनेगा इस बात को तो हम ज़रूर समझेंगे, लेकिन शिशु को गुणवान बनाना पूरी तरह से आपके हाथ में है। जी हाँ, आप उसे सुंदर बना सकते हैं, आप उसे तेजस्वी बना सकते हैं, आप उसे बुद्धिमान बना सकते हैं। आप कुछ ऐसी बातें सीख सकते हैं जो अगर गर्भावस्था में आप करते हैं तो डेफिनेटली आपकी आने वाली संतान, आपकी पैदा होने वाली संतान बुद्धिमान पैदा होगी, गुणवान पैदा होगी। और आप देखेंगे बाकी शिशु से उसके अंदर काफ़ी बदलाव, काफ़ी अलग बातें आपको देखने मिलेगी। और ये होता है गर्भ संस्कार से। जी हाँ, अगर इस तंत्र को, इस विद्या को, इस ज्ञान को आप सीखते हैं, आप अगर गर्भ संस्कार की कला को सीखते हैं तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ही, गर्भावस्था में ही आप अपने शिशु को सुंदर बना सकते हैं, तेजस्वी बना सकते हैं, बुद्धिमान बना सकते हैं। क्या आप जानते हैं गर्भ संस्कार कैसे किए जाते हैं, क्या होते हैं गर्भ संस्कार, कौन-कौन सी बातें इसमें होती है, किस तरह से आप अपने गर्भस्थ शिशु से ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, गर्भावस्था में ही बात कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, आपका गर्भस्थ शिशु आपके बातों को रिस्पॉन्स भी करता है, वो सुनता है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ही वो सुन रहा है। और अगर आप इस चिंता में हैं कि वो सफ़ेद कैसे हो, वो गोरा कैसे हो, तो ये बात भी वो सुन रहा है। तो इसकी बजाय अगर आप उसे अच्छे संस्कार देने में आपकी एनर्जी को लगाए तो डेफिनेटली ये सब बातें आप कर सकते हैं, आप सीख सकते हैं। इसके लिए आपको ज्वाइन करना है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, जो आप घर बैठे कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप फ़ोन तथा व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो सबसे पहला सवाल है, गोरा बच्चा पैदा कैसे होता है? जी हाँ, स्किन का जो कलर है, हमारे स्किन का जो टोन है, वो डिसाइड करता है मेलेनिन। मेलेनिन यह एक रंग द्रव्य होता है, ये एक स्पेशल प्रकार का प्रोटीन होता है जो आपकी स्किन को, आपकी त्वचा को कलर देता है। सिंपल भाषा में कहें तो अगर आपके शरीर में मेलानिन का प्रमाण कम है तो आपकी स्किन का कलर फेयर होगा, अगर आपके स्किन के अंदर मेलानिन का प्रमाण ज़्यादा है तो ये डार्क होगा। तो सवाल ये उठता है कि ये मेलानिन सिक्रीशन किस बात पे निर्भर करता है? सो मेलानिन सिक्रीशन अनुवंशिक आधार पर तय होता है। जी हाँ, इसे हम कहेंगे इंसान के जो जीन्स होते हैं, आपके पेरेंट्स के जो जीन्स है, वहीं से आपको आपकी त्वचा का कलर मिला है। आपके त्वचा के कलर को प्रभावित करने के लिए ये जीन्स कारणीभूत होते हैं और इसीलिए बच्चे के जन्म के समय माता-पिता से मिलने वाले जीन्स मेलानिन को निर्धारित करते हैं। लेकिन हम इस बात पर ध्यान न देते हुए शिशु को गोरा बनाने की चाह में कई सारी चीज़ों का सेवन करने लगते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि वो कौन-कौन से उपाय हैं जिनके करने से शिशु का रंग गोरा हो सकता है और इससे जुड़े क्या सच है, क्या ट्रुथ है, वो भी हम समझते हैं। नंबर एक, जो हर गर्भवती माता को पता ही होता है, वो है केसर का सेवन करने से शिशु गोरा पैदा होता है। जी हाँ, हर गर्भवती उसके गर्भावस्था में केसर का सेवन ज़रूर करती है, केसर वाला दूध वो ज़रूर पीती है। तो क्या केसर के सेवन से शिशु का रंग गोरा होता है? ये एक प्रकार का मिथ है।
ऐसा नहीं होता है। लेकिन हाँ, यदि आप केसर वाला दूध पीते हैं तो इसका शिशु के सेहत के ऊपर बहुत ही अच्छा असर होता है। उसकी स्किन हेल्दी और साफ तजीली बनती है। और इसीलिए अगर आप केसर वाला दूध पीते हैं तो बच्चा गोरा होगा या नहीं, उसकी स्किन ज़रूर हेल्दी होगी, तजीली बनेगी। दूसरा उपाय बहुत बार आपने सुना होगा कि देसी घी खाने की वजह से त्वचा का रंग, शिशु के त्वचा का रंग गोरा होता है। एक्चुअली देसी घी के सेवन से बहुत सारे बेनिफिट्स प्रेगनेंसी में और डिलीवरी के समय, गर्भावस्था के समय गर्भवती को होते हैं। घी खाने से बच्चे को पूर्ण पोषण मिलता है और इसीलिए गर्भवती ने घी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। लेकिन ये बात समझ ले कि घी खाने से शिशु के रंग पर गोरा या सांवला ऐसा कोई भी असर नहीं होता है। लेकिन क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, पूर्णतः पोषण देता है, इसीलिए घी का सेवन भी आपने ज़रूर करना चाहिए। और अगर घी खाने से आपका बच्चा गोरा हो जाए तो बहुत ही अच्छा, सोने पे सुहागा। तीसरा नुस्खा जो हम आम सुनते हैं वो है नारियल के सेवन से बच्चे की स्किन का रंग गोरा होता है। देखिए, ये भी बात साइंटिफिकली अभी तक प्रूव नहीं हुई है, लेकिन नारियल पानी या नारियल का सेवन अगर आप करते हैं तो गर्भवती के शरीर में मिनरल्स की मात्रा अच्छी हो जाती है, जिससे गर्भवती और शिशु दोनों को भी पोषक तत्व मिलते हैं। गर्भवती की मॉर्निंग सिकनेस की समस्या कम होती है और शिशु का विकास भी अच्छा होता है। तो अगर गर्मियों के मौसम में आप नारियल पानी पीते हैं तो आपके शरीर के तापमान को मेंटेन रखने के लिए, बनाए रखने के लिए भी ये मदद करता है। और इसीलिए नारियल पानी का सेवन अगर आप प्रेगनेंसी में करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा है। चौथी बात जो हम हमेशा सुनते हैं कि हरी सब्जियों का सेवन करने से बच्चा गोरा होता है, ये भी पूरी तरह से सच नहीं है। बल्कि हरी सब्जियों का सेवन अगर आप करते हैं तो आपकी त्वचा खूबसूरत ज़रूर बनती है। गर्भावस्था में हरी सब्जियों का अगर सेवन आप करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाती है, आपकी डाइजेशन की क्षमता जो है, पाचन शक्ति अच्छी होती है, बढ़िया बन जाती है। हरी सब्जियों में बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स की मात्रा बहुत अच्छी होती है और इसीलिए आपके और आपके शिशु के लिए, स्पेशली आपके शिशु के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। और इसीलिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अगर आप हरी सब्जियां खाती है तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं तो कहूँगा कि आपने हरी सब्जियों का सेवन खाना ही चाहिए। और इस वक्त अगर आप ऐसा समझ के खाते हैं कि हरी सब्जियों के सेवन से आपके शिशु का रंग गोरा होगा, तो ये मानने में भी गलत नहीं है, आप मान सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियां खाइए ताकि दोनों को भी बेनिफिट हो। पांचवा नुस्खा जो हमने सुना है, हमारी दादी ने, हमारी नानी ने हमें सुनाया है, और वो है संतरे से बच्चा गोरा होता है। देखिए, संतरे में विटामिन सी अधिक मात्रा में होता है और इसके सेवन से त्वचा स्वस्थ होती है। यदि संतरे का सेवन गर्भावस्था में गर्भवती करती है तो उसके शरीर में विटामिन सी की कमी नहीं होगी और उसकी प्रतिरक्षा प्रणाली यानी कि उसकी इम्यूनिटी अच्छी होगी।
और काफ़ी इन्फेक्शन से लड़ने में भी ये मदद करेगा। सो संतरे का सेवन अगर आप करते हैं तो आपकी त्वचा भी अच्छी होगी, साथ ही इसमें फाइबर्स होने की वजह से कंस्टिपेशन की तकलीफ भी नहीं होगी। और इसीलिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आप संतरे का सेवन ज़रूर कीजिए। बच्चा गोरा होगा या नहीं इसकी कोई भी पुष्टि विज्ञान नहीं करता है। सिक्स नंबर का जो मिथ है वो है अंडा खाने से या दूध पीने से शिशु का रंग गोरा होता है। क्यों? क्योंकि दूध भी सफ़ेद है और अंडा भी सफ़ेद है। हालांकि सच्चाई ये है कि अगर आप अंडे का सफ़ेद भाग खाते हैं या आप दूध लेते हैं, छाछ लेते हैं, दही लेते हैं, इनका सेवन अगर आप करते हैं तो आपको प्रोटीन्स मिलेंगे, मिनरल्स मिलेंगे, विटामिन्स मिलेंगे, जो गर्भवती के लिए बहुत ज़रूरी है, शिशु के विकास में बहुत मददगार ये साबित होते हैं। इसीलिए रंग के बारे में तो कहना मुश्किल है, पर पोषक तत्व इनमें भरपूर मात्रा में होते हैं जो गर्भवती को मिलते हैं। वैसे और एक बात याद रखिए, प्रेगनेंसी में किसी भी चीज़ का सेवन करने से पहले या किसी भी वीडियो को, किसी भी नुस्खे को आप आजमाने से पहले अपने गायनेकोलॉजिस्ट की सलाह ज़रूर लीजिए, ताकि ये आपके लिए भी और आपके गर्भस्थ शिशु के लिए भी सुरक्षित रहे। और हो सकता है आपके घर में आपके नानी दादी इन लोगों ने ये नुस्खे जो आपको बताए हैं, शायद शिशु गोरा हो या नहीं हो, इससे ज़्यादा आपके लिए ये बहुत लाभदायी है, बहुत आवश्यक है, आपके शिशु के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए इन चीज़ों को गोरेपन के साथ जोड़ के आपको बताया गया है, ताकि उस बहाने से ही सही आप इन चीज़ों का सेवन करें और अपने गर्भस्थ शिशु को तंदुरुस्त बनाएं। तो कारण चाहे कोई भी क्यों ना हो, अपने गर्भस्थ शिशु को स्वस्थ बनाने के लिए, तंदुरुस्त बनाने के लिए इन चीज़ों का सेवन आप ज़रूर कीजिए। और साथ ही याद रखिए, फिजिकल डेवलपमेंट के साथ साथ मेंटल डेवलपमेंट भी बहुत ज़रूरी है और इसीलिए आपको भी हेल्दी रहना इंपॉर्टेंट है, आवश्यक है। आप गर्भ संस्कार कीजिए, खुद को भी हेल्दी बनाइए, शिशु को भी सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और बुद्धिमान बनाइए। और इसके लिए ज्वाइन कीजिए संजीवन गर्भ संस्कार। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और एंजॉय कीजिए प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।